आज हम सीखेंगे how to make image shadow in photoshop सबसे पहले एक new document create कर ले मैं बता दूँ कि ये effect करने के लिए हमें image की cutting करना जरूरी है मैंने पहले से ही एक image cut कर रखी है तो मैं उसका इस्तमाल कर रहा हूँ आप अपनी image को pen tool का use करके cut कर सकते हैं उसके बाद click को drag करके यहाँ पर ले आए Ctrl T करके अपनी image का size adjust कर ले Size adjust करने के बाद enter press करें अब आप अपनी image को Ctrl J करके copy कर ले अब आप copy वाली layer को select करके उस पे right click करें और convert to smart object पर click कर दे एक बार फिर से right click करें और restoreize layer पर click कर दे Ctrl दबा के image पर click करें और black color fill कर दे अब आप filter में जाएं और वहाँ से blur में जाके गैशन blur पर click कर दें यहाँ से आप अपने according blur कर दें आप देख सकते हैं कि हमारी shadow तो आगई पर ये चारो side आ रही है पर हमें सिरफ left side की side shadow चाहिए तो इस पे mask apply करें mask apply करने के बाद आप brush select करें और image के corners पर चला दें आप देख सकते हैं कि हमारी shadow बहुत अच्छी तरीके से apply हो चुकी है ये बहुत ही easy method है अपनी image पर shadow लगाने के लिए I hope आप कोई वीडियो पसंद आएगी मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye bye